तो भाई WCC 3 में स्वाइब कंट्रोल्स आ चुके हैं तो आज हम बात करेंगे जिहां बिल्गुल स्वाइब कंट्रोल्स की ट्रिक की की स्वाइब कंट्रोल्स को कैसे यूज़ करना है इतने दिन से अपन उस कंट्रोल में यूस्टू हो गए थे जो पुल और रिलीज वाला कंट्रोल है उससे यूस्टू हो गए थे अब एकदम से ये कंट्रोल आ गया तो सब को एकदम से दिक्कत महसूस हो रही है कि कैसे इसको यूज़ करना किसी से 6 या 4 लग नहीं रहा इस क पहले बात कर लेते हैं कि इन कंट्रोल में आपको करना क्या पड़ता है इस ये वाला कंट्रोल काफी ज्यादा इजी है इसमें आपको सिर्फ तीन चार ओप्सन मिलते हैं लॉफ्ट वाला मिलता है लिव वाला मिलता और यह इधर से जो एकदम राइट हैंड साइड पर दे मदब यह यह कि अपके सोट का पावर डिसाइड करता है अब बात करते हैं कि इस बॉल की टाइमिंग कैसे डिसाइड करने हैं टाइमिंग के लिए जो आपको ऊपर बैटिंग वाला मेटर दिया हुए जिसमें तीन जोन दिये में है ग्रीन येलो और रेड उसका खास तोड से द्यान रखना है उसमें आपको पोजिशन देखनी है कि ग्रीन जोन की पोजिशन कहां पे आती है हर एक बॉल पे फ्लक्षवेट होगी तो आपको देखना है अगर एकदम बीच में पोजिशन आ रही है तो आपकी बॉल जब हाथ से छूट के आदी पिच तक पहुंच इस टाइम स्वाइब कर दीजिए जिस भी डायरेक्शन में सोट मारना हो जैसे मैंने इस बॉल पे कर रहा है मेरी एकदम ग्रीन जोन एकदम बीच में आ रहा है तो बॉल जैसे इस बिच के एकदम बीच में पहुंची मैंने यहां पे इसको स्वाइब कर दीजिए कर दिया अगर green zone ठोड़ा late है एक्दम meter के अख consumer बैठ के पास पहुंचे मनल बॉल एग Lana से आराम की पर arranged अगर आप वाले बैट वाला जो ये meter होता है जो आपका power वाले meter उसमें आप पूरा जोईस्टिक को एकदम से नीचे खीश देंगे जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया तो आपकी अगर टाइमिंग थोड़ी बहुत गडबट भी हो जाएगी यलो में आ जाएगी तो मतलब आपका 6 या 4 अराम से लग सकता जैसे कि आप इस लास्ट वाली बोल में देखा मैं यलो में आया था और यलो में आके टाइमिंग थोड़ी स्थीक नहीं थी लेकिन पावर सोट में था ज्यादा था इस वज़े से अच्छा सोट लगा और अराम से मेरा 6 चला गया तो यह एक छोटी स कोशिश थी अगर आप समझ गये होंगे तो समझ गये होंगे तो यार वीडियो को लाइक करके बता दीजिए और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार कर दीजिए एकदम फ्री है बिल्कुल पैसे नहीं लगते